Hello guys, और आज हम पढ़ने वाले हैं meaning of daily use word English. तो पहला है हमारा फॉर के लिए, दूसरा है फॉर मी मेरे लिए, तीसरा है फॉर अस हमारे लिए, चौथा है फॉर देम उनके लिए, पांचवा है फॉर you आपके लिए, छठा है फॉर it इसके लिए, सातवां है फॉर हिम उसके लिए, आठवां है फॉर हर उसके लिए, नौवां है फॉर now अभी के लिए, दसवां है फॉर this इसके लिए, ग्यारहवां है फॉर that उसके लिए, बारहवां है फॉर हेयर यहाँ के लिए, तेरहवां है फॉर there वहाँ के लिए, चौदहवां है फॉर वोम किसके लिए, पंद्रहवां है फॉर वेयर कहाँ के लिए, सोलहवां है फॉर एवर हमेशा के लिए, सत्रहवां है फॉर टुडे आज के लिए, अठारहवां है फॉर टू नाइट आज रात के लिए, फॉर ए व्हील थोड़ी देर के लिए, बीसवां है फॉर गुड अच्छे के लिए, इक्कीसवां है फॉर ए सेकंड एक सेकंड के लिए, बाईसवां है फॉर अन होर एक घंटे के लिए, तेईसवां है अबाउट बारे में, चौबीसवां है अबाउट मी मेरे बारे में, पच्चीसवां है अबाउट अस हमारे बारे में, छब्बीसवां है अबाउट देम उनके बारे में, सत्ताईसवां है अबाउट you आपके बारे में, अट्ठाईसवां है अबाउट it इसके बारे में, उनतीसवां है अबाउट हिम उसके बारे में, तीसवां है अबाउट हर उसके बारे में, इकतीसवां है अबाउट नॉन किसके बारे में, बत्तीसवां है अबाउट this इसके बारे में, तैंतीसवां है अबाउट that उसके बारे में, चौंतीसवां है अबाउट हर यहाँ के बारे में, पैंतीसवां है अबाउट there वहाँ के बारे में, छत्तीसवां है अबाउट वॉम किसके बारे में, सैंतीसवां है अबाउट वेयर कहाँ के बारे में, अड़तीसवां है अबाउट now अभी के बारे में, उनतालीसवां है अबाउट टुडे आज के बारे में, चालीसवां है अबाउट टू नाइट आज रात के बारे में, इकतालीसवां है अबाउट लाइफ जीवन के बारे में, बयालीसवां है अबाउट फूड भोजन के बारे में, तैंतालीसवां है अबाउट टाइम समय के बारे में, चौवालीसवां है अबाउट लव, प्यार के बारे में। गाइस वीडियो अच्छी लगी हो तो share and subscribe and like ज़रूर करें। Thank you.